So hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Physics की क्लास में हमारा टॉपिक चल रहा है रिजिड बॉडी मोशन, ओके, जिसको हम system of particle and rotational inertia भी कहते हैं, rotational motion. तो कल हमने एन पार्टिकल सिस्टम के लिए देखा कि किस तरीके से सेंटर ऑफ मास हम कैलकुलेट करते हैं। आज उसके आगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है आपके सामने, क्या कह रहा है, write an expression for the position vector of the centre of mass of n particle system. ये हमने लिख दिया। Also write the equation of motion which govern the motion of centre of mass. मतलब यहाँ पे क्या करना है बेटा, अभी तक आप क्या करते थे, अब अभी तक आप एक सिंगल बॉडी के लिए इक्वेशन ऑफ मोशन लिखते थे, लॉज ऑफ मोशन को लिखते थे एक सिंगल बॉडी के लिए। क्लियर है बेटा? अब आप क्या करेंगे बेटा, अब आपके पास, जैसे पहले आपके पास एक सिंगल मास हुआ करता था, उसके लिए आप एफ फोर्स लगाते थे तो आप लिखते थे कि F equal to M A. But अब आपके पास में बेटा एक अ, बड़ी बॉडी है, उसके लिए आपको यहाँ पर लिखना है laws of motion. Okay, F equal to M A आपको बड़ी बॉडी के लिए लिखना है। चलिए, तो यहाँ तक तो हम कर चुके हैं। सेंटर ऑफ मास का जो समेशन नोटेशन होता है sigma M I R I upon M, R C M is the weighted average of all the position vector of all particle of the system, the contribution of each particle being proportional to its mass. इसका मतलब जो पोजीशन वेक्टर रहेगा हर पार्टिकल का, उसको उसके मास के साथ मल्टीप्लाई करके हम उसका एवरेज ले लेंगे। ये यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है, श्योर है आपको? चलिए अब देखिए अगला अगला topic, equation of motion for the centre of mass. हम सेंटर ऑफ मास के लिए इक्वेशन ऑफ मोशन लिखने वाले हैं, ठीक है ना। तो किसके लिए लिखने वाले हैं यहाँ पे, एक हमारे पास रिजिड बॉडी है बेटा। अब आपको पता है कि हम कंप्लीट बॉडी में एक फोर्स, जो पहले सिंगल बॉडी थी उसमें हम एक सिंगल फोर्स टाइप का लगाते थे, बट अब यहाँ पे हमारे पास सीन डिफरेंट है, है ना। अभी यहाँ का क्या सीन है हमारे पास, देखिए ये हमारे पास एक रिजिड बॉडी है जिसके अंदर कई सारे पार्टिकल बैठे हुए हैं, ठीक है ना।
<clears throat> अब इसको मोशन करने के लिए आप ये समझिए कि m1 particle पर एक फोर्स लग रहा है F1, m2 particle पर एक फोर्स लग रहा है F2, मतलब डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स पे डिफरेंट डिफरेंट फोर्स आपको लगाया लगाया जा रहा है। क्लियर बेटा? Yes. So let F1 vector, F2 vector, F3 vector and so on Fn be the external forces acting on the particle m1, m2, m3 up to mn respectively. मान लिया हमने कि टोटल फोर्स जो लगेगा वो कितना है बेटा? F total है। ओके, टोटल मतलब कि इन सारे रिजल्टेंट का जो फोर्स है that is equals to F total is the vector sum of all the forces acting on the system. Clear? तो आप क्या समझ सकते हैं बेटा? आप ये समझ सकते हैं इस सिस्टम को लेकर के कि अगर आपके पास में अगर आपके पास में टोटल फोर्स ऑफ एफ लगा रहे हो तो F total is equals to sum of all the individual forces F1 plus F2 plus F3 plus F4 dot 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 up to Fn। बताइए बेटा, कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हम इसको? ओके, तो <clears throat> यहाँ पे हम F total को किससे रिप्लेस कर सकते हैं? हम F total को यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं F total. देखिए, यदि आप बात करें F1 की तो मास m1 और इनटू पहले पार्टिकल पर एक्सेलरेशन जो क्रिएट होगा वो कितना होगा? A1। दूसरे पर m2 और एक्सेलरेशन कितना हो गया? A2। इस तरीके से अलग-अलग एक्सेलरेशन हर पार्टिकल अलग-अलग फील करेगा। तो हम ये समझ सकते हैं कि जब अलग-अलग पार्टिकल मास जो है अलग-अलग है और उस पर लगाए गए फोर्स के इम्पैक्ट में अलग-अलग पार्टिकल अलग-अलग फोर्स रियलाइज कर सकते हैं। यदि मैं इस टोटल बॉडी का मास m मानूं सेंटर ऑफ मास पे, तो मैं ये समझ सकता हूं कि इस पूरी बॉडी की जगह ये समझा जा सकता है कि ये पूरा का पूरा फोर्स इसके मास पर एक्ट कर रहा है।
और जो इसका सेंटर ऑफ मास है वो एक निश्चित acceleration a centre of mass से एक्सेलरेट होगा। सो यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं capital M into A centre of mass. Clear? This is equals to A centre of mass. तो इस फोर्सेस की जगह, इन सारे फोर्सेस की जगह ये हमारे पास आ जाएगा F total A centre of mass. So F total is equals to capital M into A centre of mass. ये समझिए, इस चीज को समझना जरूरी है कि यदि किसी क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे तो इंडिविजुअल फोर्सेस ना लगा करके हम अलग-अलग फोर्सेस को एक किसी पॉइंट पर फिक्स मानेंगे और उसका सेंटर ऑफ मास निकाल के हम एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। अब रही बात एक्सेलरेशन कैसे निकलेगी, तो आप जानते हैं A is equals to कितना होता है बेटा, D V by D T and D by D T. V कितना होता है बेटा, V होता है D S by D T, V होता है D S by D T, rate of change of displacement. But फिलहाल बेटा यहाँ पे पोजीशन वेक्टर जो पार्टिकल की है वो है आर, तो ये हो जाएगा D R by D T. Okay, तो A centre of mass equals to, अब ये कहलाएगा double derivative, this is equals to D square R upon D T square. ये एक नोटेशन होता है बेटा, D square R upon D T square. ठीक है, इत-, इसको नोट कर लीजिए, D square R upon D T square को। तो इस तरीके से हम सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट कर सकते हैं। <clears throat> सॉरी, सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन। तो ये सेंटर ऑफ मास का नेट एक्सेलरेशन है। ठीक है, हाँ, सेंटर ऑफ मास की एक नेट वेलोसिटी भी होगी, सेंटर ऑफ मास का एक नेट एक्सेलरेशन भी होगा, सेंटर ऑफ मास का क्या होगा, एक नेट मोमेंटम भी होगा। अच्छा, यहाँ पे एक चीज और लिख लीजिए, R centre of mass, this is R centre of mass. अब आर सेंटर ऑफ मास मैंने आपको निकालना कल ही सिखाया है, क्या होगा, M one R one plus M two R two plus dot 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 M N R N whole divided by M one plus M two M three plus M N. Clear है बेटा? तो ये हमारे पास में सेंटर ऑफ मास की प्रोसेस आ चुकी है, इसको नोट कर लें।
तो देखिए बच्चों, इस नोटेशन से हमें क्या सीखने को मिलता है, ये एक इंपॉर्टेंट नोटेशन है। ये नोटेशन ये कह रहा है, the equation 2 shows that the center of mass of the system moves as the entire mass of the system is concentrated at a point and total external force act on this point. मतलब ये कह रहा है कि किसी एक रिजिड बॉडी के ऊपर फोर्स लगाए जाने पे जो सेंटर ऑफ मास होगा वो भी मूव करेगा, है ना। कैसे मूव करेगा? जैसे कि आप पूरी बॉडी पे फोर्स लगा रहे हो और उसका कंबाइंड इफेक्ट इस सेंटर ऑफ मास को पड़ रहा है, है ना। तो लिखा है entire mass is concentrated at the point and total external force act upon it. मतलब पूरी बॉडी के फोर्स को समेट करके इस पॉइंट पर फोर्स लगेगा। हाँ, the internal forces between various particle cancel out in pairs accordance with the Newton third law of motion. हाँ, इंटरनल फोर्सेस का कोई इसमें महत्व नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि बॉडी के अंदर दो फोर्स, दो पॉइंट हैं। अब याद रखिएगा कि न्यूटन्स लॉ में इंटरनल फोर्सेस का कोई मतलब नहीं होता है रिजिड बॉडी में, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल हो जाते हैं। जैसे देखिए ये दोनों के बीच में फोर्सेस लग रहे हैं, एक आगे लग रहा है, एक पीछे लग रहा है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और यहाँ इंटरनल फोर्सेस कोई रोल प्ले नहीं करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये समझ में आता है कि पूरी बॉडी का जो कंबाइंड एक्सेलरेशन होगा वो उसके सेंटर ऑफ मास के एक्सेलरेशन से दिया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Show that the center of mass of a system moves with a constant velocity when no external force acts on the system. Show करिए कि किसी बॉडी का सेंटर ऑफ मास जो है कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करेगा जबकि उस बॉडी पर कोई फोर्स ना लगे या उस सिस्टम पर कोई फोर्स ना लगे। देखिए टू डायमेंशन मोशन में आपने इसी चीज को देखा था। टू डायमेंशन मोशन में आपने इसी चीज को देखा था कि acceleration is equals to delta V upon delta T. अगर किसी बॉडी में, अगर किसी बॉडी में we sorry acceleration zero है, मतलब आप लगाया गया नेट फोर्स क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे। If F external equal to zero, अगर F external equal to zero हो जाएगा मतलब कि mass into acceleration equal to zero, ये तभी हो सकता है जब एक्सेलरेशन जीरो होगा।
एक्सेलरेशन जीरो मतलब delta v by delta t, जिसको d v by d t भी लिखते हैं, और delta v by delta t equal to zero. So this represent delta v equal to zero, और delta v means v final minus v initial equal to zero, it means v final equal to v initial. ये क्या मीनिंग दे रहा है? मतलब वेलोसिटी रिमेन्स कांस्टेंट। बोलिए, ये था कि नहीं था? और आप पढ़ते भी थे कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट होगी तो एक्सेलरेशन क्या होगा? जीरो होगा। बट अब यहाँ पे केस रिजिड बॉडी का है, पहले एक पॉइंट मास का था, अब ये रिजिड बॉडी का केस है। इस केस में कहा जा रहा है कि अगर आपके पास कोई रिजिड बॉडी है और उस पर लगाया गया एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, सिस्टम ऑफ फोर्सेस लग रहे हैं, ये देख लीजिए। <coughs> मान लीजिए <coughs> कि कुछ फोर्स ऐसे लग रहे हैं और इन सारी फोर्सों की हरकतों के बाद एक्सटर्नल फोर्स जो नेट बन के आ रहा है, जिसको आप एफ नेट कहिए, एफ एक्सटर्नल से बेटर है कि आप इसे एफ नेट कहिए, जीरो है। तो आपको प्रूफ करना है कि इसका सेंटर ऑफ मास की जो वेलोसिटी होगी, v centre of mass, that will be constant. आपको ये प्रूफ करना है, ठीक है ना। आपको ये प्रूफ करना है कि इसके सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी क्या होगी, कांस्टेंट होगी। क्लियर बेटा? चलिए तो देखते हैं कैसे प्रूफ करेंगे। अभी अभी हमने देखा कि एफ नेट जो होता है या एफ एक्सटर्नल जो एफ टोटल होता है, जिसको नेट भी बोल देता हूं मैं, एफ नेट लगाया गया जो नेट फोर्स होता है वो total mass M multiply by उसके सेंटर ऑफ मास के एक्सेलरेशन के इक्वल होता है। बोलिए यस कि नो? अगर हम एफ नेट को जीरो कर देंगे तो इस इक्वेशन से हमारे पास आ जाएगा zero equal to mass multiply by a centre of mass. Clear बेटा? सो मास को जीरो के नीचे ले जाइए, so zero divided by mass equals to a centre of mass. So this is equal to zero equals to a centre of mass. Clear? A centre of mass को हम क्या बोल सकते हैं? A centre of mass equals to dv by dt और v का सेंटर ऑफ मास, मतलब centre of mass, rate of change of velocity, तो rate of change of velocity of centre of mass with respect to time. Clear कि नॉट क्लियर?
So I can write d v centre of mass with respect to time equal to कितना हो रहा है? ज़ीरो हो रहा है। क्लियर? आप जानते हैं कि मैथमेटिक्स में किसी भी चीज़ का डिफरेंशिएशन तब ज़ीरो होता है जब वो कांस्टेंट होता है। यस और नो? यस। तो इसकी वजह से यहाँ पे जो ए सेंटर ऑफ मास है, sorry v centre of mass है, इसको क्या होना पड़ेगा? कांस्टेंट होना पड़ेगा। होना पड़ेगा कि नहीं होना पड़ेगा? So v centre of mass should be equal to constant. Clear बेटा? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इसलिए बेटा यहाँ पे v centre of mass को क्या होना पड़ेगा? कांस्टेंट होना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्लियर हो गया कि क्या क्लियर हुआ बेटा, कि अगर आपके पास कोई रिजिड बॉडी है और अगर उस पर लगाए गए total forces as a result क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, नेट फोर्स जीरो प्रोड्यूस कर रहे हैं, F net equal to zero है। तो पॉइंट मास में, जैसे पॉइंट मास में क्या होता था, उस बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट होती थी, तो यहाँ पे बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होगी, बॉडी कैसे भी मूव कर सकती है, बट इसका जो सेंटर ऑफ मास है उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। V centre of mass is equal to constant. समझ में आया बेटा? क्यों? क्योंकि फोर्स नेट जीरो है, इसलिए acceleration at centre of mass equal to कितना होगा? जीरो। सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन जीरो होगा, इसलिए सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी क्या होगी? कांस्टेंट होगी। क्लियर? हम्म। मतलब इसको हम क्या सकते हैं, in absence of any external force the centre of mass of the system moves with a uniform velocity, है ना। और इसको आप एक चीज ये भी कह सकते हो, यूनिफॉर्म वेलोसिटी मतलब यदि v इनिशियल जीरो था तो v final भी क्या रहेगा? जीरो रहेगा। हाँ, मतलब अगर आपके पास कोई बल्क बॉडी थी और आपके लगाए गए फोर्स के इम्पैक्ट में, अगर फोर्स के इम्पैक्ट में इसकी initial centre of mass velocity zero थी तो फाइनल वेलोसिटी भी कितनी बनी रहेगी? जीरो ही बनी रहेगी। और अगर मूव कर रहा था तो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता रहेगा। क्लियर बेटा? हम्म, क्योंकि स्टार्ट में रेस्ट में था और अगर एक्सटर्नल फोर्सेस या टोटल नेट फोर्स अगर जीरो है तो क्या रहेगा? V centre of mass equal to constant, यानी V one equal to V two, ठीक है ना। तो यदि स्टार्ट में जीरो होगा तो एंड में भी जीरो रहेगा, और अगर स्टार्ट में यूनिफॉर्म मोशन में है तो एंड में भी यूनिफॉर्म मोशन मेंटेन करेगा। <clears throat> गुड। तो चलिए फिफ्थ वाला पॉइंट बेटा एक बार पूरा पढ़ लीजिए अपने से।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने दिख रहा है। Show that the total linear momentum of a system of particle is conserved in absence of any external force. तो एक चीज तो ये शो करनी है कि टोटल लीनियर मोमेंटम जो होता है वो क्या रहता है, कंजर्व रहता है in absence of any external force. Also show that the linear momentum of the system is equal to product of total mass of the system and velocity of its center of mass. तो बेटा दो चीजें हैं यहाँ पे। एक तो हमको conservation of linear momentum show करना है, किसका, एक बॉडी का, एन पार्टिकल सिस्टम का हमको कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम यहाँ पे वेरीफाई करना है। ठीक है, तो चलिए करते हैं हम conservation of linear momentum verify एक एन पार्टिकल सिस्टम का। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आंसर नंबर सिक्स। सो मान लेते हैं बच्चों कि हमारे पास एक एन पार्टिकल सिस्टम है, ये हमारे पास एन पार्टिकल सिस्टम है। The particles are having mass m one, m two, m three, m four, m five और इन सब पर अलग-अलग फोर्सेस लग रहे हैं। ओके, इन सब पर जो है अलग-अलग फोर्सेस लग रहे हैं और लगते भी हैं। कैसे लगते हैं, ऐसे समझिए, आपके हाथ की हथेली खोली हुई है और आपने इसमें एक स्माइली बॉल या कोई पत्थर रख लिया है या कोई इरेजर रख लिया है, और जब आप अपने हाथ से इसको जोरों से दबाते हो, सिकोड़ते हो, तो आप फील किए होगे कि इधर पर कम फोर्स लगेगा, मगर आपकी उंगलियाँ जब सामने से आएँगी तो उस पर बहुत फोर्स लगेगा। लगेगा कि नहीं लगेगा बेटा? ओके, <clears throat> मतलब अलग-अलग पार्टिकल पर अलग-अलग फोर्स आपका लगेगा। अब देख लीजिए, सो ये एम वन एम टू सारे अलग-अलग फोर्स फील कर रहे हैं। M one suppose F one कर रहा है, एफ टू कर रहा है, एफ थ्री कर रहा है, एफ फोर कर रहा है, ये, ये तो एफ टू होगा, सॉरी, ये एफ फोर हो जाएगा, ये एफ थ्री हो जाएगा। ऐसे बेटा N particle N forces realise कर रहे हैं। बट ये मैं आपको कंडीशन दे रहा हूं कि जो लगाया गया नेट फोर्स है वो कितना है बेटा, जीरो। मतलब फोर्स एक दूसरे को नलफाई कर रहे हैं, जितना इधर से लगा उतना इधर से कुछ लग गया तो एक दूसरे को कैंसिल कर दिया। तो आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं, अच्छा ठीक है वो तो लिखेंगे बाद में। तो आपको ये सब करने के बाद आपको शो क्या करना है, आपको यहाँ पर ये शो करना है कि इस स्थिति में इस पूरे सिस्टम का मोमेंटम जो है वो कंजर्व रहेगा, ठीक है ना। आपको ये शो करना है कि इस पूरे सिस्टम का मोमेंटम जो है वो क्या रहेगा, कंजर्व करना है। पहला क्वेश्चन ये है आपका, देख लीजिए पहला question, show that the total linear momentum, ये लिखा हुआ है, show that the total linear momentum of a system of particle is conserved, ठीक है ना। मतलब टोटल लीनियर मोमेंटम हमको क्या शो करना है, कंजर्व शो करना है। आइए कैसे शो करेंगे, हम जानते हैं we have given F net equal to zero, F net equal to zero हमारे पास दे रखा है। अब एफ नेट वेक्टर फॉर्म में इक्वल टू जीरो है, so I can write sum of all the forces produce their sum as zero, F four plus dot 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 F N equal to zero. बेटा इस कैटेगरी के फोर्स जो as a result zero produce करते हैं, ऐसे फोर्सेस को मालूम क्या बोलते हैं फिजिक्स में, बैलेंस्ड फोर्स। क्या बोलते हैं बेटा, बैलेंस फोर्स। तो ये सारे फोर्स जीरो प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब यदि इंडिविजुअल देखूँ मैं तो इसका mass M one, acceleration A one, mass M two, acceleration A two, plus mass M three, acceleration A three, up to dot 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 mass M N, acceleration A N equal to zero. Clear बेटा? <clears throat> Now I can write M one and this will be d v one by D T one, क्योंकि इसका कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी पहले पार्टिकल की, d v one by D T plus M two d v two by D T plus M three d v three by D T plus dot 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 M N d V N by D T. बताइए बेटा, ऐसे लिख सकते हैं आप लोग इसको? बिल्कुल। अब देखो बेटा, ये तो हमने ऐसे लिख दिया। मैं डी बाई डी टी को यदि इस प्रकार से लिखूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, because m कांस्टेंट है। आप जानते हैं कि यदि कोई कांस्टेंट होता है और उसका आप डिफरेंशिएशन y का कर रहे हैं डी बाई डी एक्स, तो बेटा k बाहर आ जाता है और डी बाई डी एक्स होता है, तो k को आप अंदर बाहर कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे हम मास को अंदर बाहर कर सकते हैं। बोलो बेटा यस की नो? तो d by d t m two v two plus d by d t m three v three plus up to up to up to d by d t m n v n. बोले यस की नो? Equals to zero. Clear बेटा?
अगर मैं d by D T यहाँ से कॉमन ले लूँ, so it will be m one v one vector plus m two v two vector plus dot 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 m n v n vector equal to zero. Agree बेटा? किसी चीज का डिफरेंशिएशन अगर जीरो है तो वो चीज क्या होनी चाहिए? क्या कांस्टेंट होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? So exactly m one v one vector plus m two v two vector plus m three v three vector plus m n v n vector equals to constant होगा। तो ये होगा कि नहीं होगा? So this is P one vector plus P two vector plus P three vector plus dot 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 plus P n vector is equals to constant. Clear? मतलब जो टोटल इंडिविजुअल मोमेंटम का सम होगा वो क्या होगा? कांस्टेंट होगा। क्लियर? इंडिविजुअल मोमेंटम का सम क्या होगा? कांस्टेंट होगा, या ये कह लीजिए total momentum is equals to constant. Any problem बेटा? हम्म। सो ये हो गया हमारे पास में total momentum equals to constant. ये हमें जो पहला पार्ट आपको प्रूफ करना था, बोलिए ठीक है बेटा? ये फर्स्ट पार्ट हमारा प्रूफ हो चुका है, टोटल मोमेंटम रिमेन्स कांस्टेंट, पहली चीज। दूसरी चीज क्या प्रूफ करनी है? Also show that total linear momentum of the system is equal to product of the total mass of the system and velocity of the centre of mass. Show करो कि जो टोटल मोमेंटम है वो किसके इक्वल होगा? Total mass of the system and velocity of the centre of mass. मतलब क्या कहना चाह रहे हैं ये? आपसे प्रूफ मांग रहे हैं किस चीज का? इस चीज का जो मैं आपसे सामने लिख रहा हूं। आपसे बोला जा रहा है to prove total momentum of system of system equal to total mass, मतलब वही सेंटर ऑफ मास पे जो टोटल मास डिपेंड करता है, that is m into v centre of mass. ये आपसे पूछा जा रहा है। क्लियर बेटा? ये आपको वेरीफाई करने को कहा गया है कि शो करिए कि जो टोटल मोमेंटम है जिसे आपने अभी निकाला P one plus P two plus P three plus dot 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 up to P N equals to total mass into V centre of mass. वैसे तो समझ में आ रहा है आपको कि होना तो यही चाहिए, बोलो मन कह रहा है कि नहीं कह रहा है बेटा? बेशक कह रहा है, है ना?
श्योर बोलो बेटा। भाई इसका मास m1 है, इसका मास m2 है, इसका मास m3 है, इसका मास m4 है, बेटा इसका मास mn है। अलग-अलग सबके पास वेलोसिटी है इंडिविजुअल, क्लियर? तो इसका कहना है कि अगर सबकी वेलोसिटी अलग-अलग है तो ये जो टोटल मोमेंटम होगा इस पार्टिकल के सेंटर ऑफ मास के, ये जो टोटल मोमेंटम आएगा सिस्टम का, ये इसके इक्वल होगा and this centre of mass moving with velocity VCM। Clear? ये आपको शो करना है। क्लियर बेटा? तो अब इसको कैसे प्रूफ करते हैं, आइए देखते हैं। तो आप जानते हैं हमारे पास जो सेंटर ऑफ मास का पोजीशन वेक्टर होता है, आर सेंटर ऑफ मास बेटा क्या होता है, M one R one plus M two R two M N R N whole divided by M one plus M two plus M N होता है। बोलिए होता है कि नहीं होता? यस, ये हमारा आर सेंटर ऑफ मास है। हम इसको हम लिख सकते हैं R centre of mass equals to, बेटा ये जो नीचे वाली चीज दी गई है आप देखिए ध्यान से, M one plus M two plus M three plus M N, क्या ये टोटल मास नहीं है? Capital M, so total mass of the body ही तो है ये, है ना बेटा? ओके, सो ये हो गया कैपिटल एम और ऊपर वही चलेगा M one R one plus M two R two plus M three R three plus dot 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 M N R N. तो मुझे कहाँ पहुँचना है? मुझे पहुँचना है टोटल मोमेंटम की तरफ। तो मैं इस एम को ऊपर स्विच कर देता हूँ, ऊपर यदि चला जाएगा तो ये बन जाएगा बेटा capital M into R centre of mass equals to M one R one vector plus M two R two का vector plus dot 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 M N R N का वेक्टर। राइट बेटा? यस। अब देखिए मुझे क्या लाना है, वेलोसिटी लाना है, तभी तो मोमेंटम बनेगा। तो क्या कर देता हूँ मैं, differentiate with respect to time. तो differentiate with respect to time, तो क्या कर दूँगा देखिए यहाँ पे d by D T capital M R centre of mass equals to d by dt of m one r one vector, m two r two vector and so on m n r n vector. बेटा m कॉमन ले लिया, यहाँ पे d by d t and r centre of mass equals to m one d r one by d t plus m two d r two by d t plus dot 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 m n d r n by d t. बोलो क्लियर है बेटा? श्योर। ये बताइए कि ये वाली चीज क्या होती है? आर सेंटर ऑफ मास का डेरिवेटिव क्या होता है बताइए, क्या होता है बताइए ना। हाँ सही बोल रहे हैं, क्या बनेगा? We centre of mass, क्योंकि rate of change of displacement है एक तरीके से ये position vector, rate of change of position is velocity, so total mass m into v centre of mass equals to m one. क्या ये बेटा वी वन बनेगा, ये वी टू बनेगा, क्या ये वी थ्री बनेगा? बेशक, और लास्ट वाला बनेगा m n V n. Clear? Okay, yes. तो ये हमारा आ चुका है। सो, मैं इसको क्या लिख सकता हूँ? इसे मैं लिख सकता हूँ टोटल मोमेंटम पी लिख सकता हूँ ना बेटा, क्योंकि पूरे सिस्टम का मास है, तो ये P total momentum P of the system होगा, ये किसके इक्वल होगा? P one plus P two plus P three plus dot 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 P N. Clear बेटा? हम्म, तो टोटल मोमेंटम इतना हो जाएगा, ठीक है ना। टोटल मोमेंटम इस तरीके से हम ये निकाल सकते हैं। चलिए देखिए एक चीज़ और मैं करता हूँ यहाँ से, अ, इस वाले से आइए। यदि मैं यहाँ से वी सेंटर ऑफ मास निकालूं तो V centre of mass equals to one by capital M bracket में M one V one plus M two V two plus up to dot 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 M N V N. Clear बेटा? सो M multiply by V centre of mass equals to M one V one plus M two V two plus up to up to up to M N V N. ये क्या दिख रहा है बेटा? ये दिख रहा है पी नेट। नेट मोमेंटम जो होगा वो mass multiply by centre of mass के वेलोसिटी वेक्टर के इक्वल होगा। यही हमको प्रूफ करना था बेटा। यस कहिए, आ गया समझ में? सो नेट मोमेंटम जो होगा वो टोटल मास और उसके वेलोसिटी के सेंटर ऑफ मास के इक्वल होगा। यस, वेलोसिटी के सेंटर ऑफ मास के, है ना, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के, वेलोसिटी के सेंटर ऑफ मास नहीं, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के इक्वल होगा। क्लियर बेटा? चलिए, तो यहाँ पे अब इसको अच्छे से एक बार आप खुद से करेंगे। चलिए करिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन हालाँकि मैंने चैप्टर के स्टार्ट में ही बोल दिया है कि रिजिड बॉडी क्या होती है, ठीक है ना। तो what is rigid body? Rigid body की definition, a body is said to be rigid if it does not go any change in its size, shape, however large the external force acting on it. More appropriately, a rigid body is one whose constituent particle retain their relative position even when they move under the action of an external force. मतलब कहने का मतलब ये है बेटा कि अगर आप कोई ऐसी बॉडी लेते हैं कि वो बिल्कुल भी डिफॉर्म ना हो, उसका एक कोई भी पार्टिकल उससे मस ना हिले, तो ऐसी बॉडी को आप कहते हैं रिजिड बॉडी। ये देखिए, जैसे यदि आपने एक, एक आपके पास स्टोन है, पत्थर है, अब चाहे आप कैसी मोशन करोगे, इस पत्थर का ये वाला पार्टिकल जो है कभी भी डिस्टर्ब नहीं होगा। चाहे आप इस पे कहीं से फोर्स लगा देंगे, कितना भी फोर्स लगा देंगे, ये उठ करके यहाँ नहीं आएगा। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? तो ऐसी बॉडी क्या कहलाएगी बेटा? रिजिड बॉडी, ठीक है, जिसके पार्टिकल किसी भी हालत में अपनी पोजीशन को नहीं बदलते हैं। बट इसी जगह पे अगर आप एक स्माइली बॉल ले लो और उसको अपने हाथ से स्क्वीज करना आपने शुरू कर दिया, तो देखिए यदि आप यहाँ से स्क्वीज कर रहे हैं तो ये वाला पार्टिकल दबाने पर हो सकता है यहाँ आ जाए। बोलो आ सकता कि नहीं आ सकता बेटा?
क्लियर ना? आ सकता है बड़े इजीली। ओके, हम्म, तो उस पर लगाए गए फोर्स का क्या पड़ता है बेटा? फर्क पड़ता है। अगर आप हाथ में कोई वो ले लें, जेली लाइक स्ट्रक्चर ले लें और एक जेली को आप बड़ी जोर से घुमाएँ, एक आपके पास सर्कुलर जेली है, स्फेरिकल जेली है, और इस जेली को आप जोर से घुमाना शुरू कर दें, तो आप देखेंगे कि थोड़े समय के बाद जो जेली है वो एकदम सर्कल नहीं रहेगी, वो घूमते घूमते बेटा इलेप्टिकल टाइप की हो जाएगी, क्योंकि उसका जो मास है बेटा ये ऊपर से आकर के यहाँ पे आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताइए? क्लियर है? क्योंकि ये रिजिड बॉडी नहीं है, ठीक है ना। So this is not rigid body, ये रिजिड बॉडी नहीं है। तो हमें इस चैप्टर में केवल रिजिड बॉडी को पढ़ना है, ठीक है ना। तो रिजिड बॉडी क्या होती है? A rigid body set, a body said to be rigid body does not undergo any change in its size and shape, जिसकी साइज और शेप में कोई चेंज नहीं होता है, चाहे आप उसके ऊपर बाहुबली का हथौड़ा चला दो, या कहने का मतलब चाहे कितना भी लार्ज फोर्स आप इसके ऊपर अप्लाई कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और वो इसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल जो होते हैं retain their relatively position even, मतलब एक पार्टिकल दूसरे से रिलेटिवली जितना दूर है वो उतना ही रहेगा, ना वो पास में आएगा ना वो दूर में जाएगा, बिल्कुल उसी पोजीशन को बना के रखेगा, है ना, under the action of, under the action of external force. Clear? चलिए नेक्स्ट है, state the factor upon which the position of centre of mass of a rigid body depend. ये एक अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि वो फैक्टर बताओ जिसमें कि centre of mass rigid body का डिपेंड करता है, कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा। आप देखिए बेटा, सेंटर ऑफ मास, ये कोई आपके पास रिजिड बॉडी है, टेढ़ा मेढ़ा सा कोई पत्थर मान लो, बड़ा सा ब्लॉक आपने उठा लिया है, क्योंकि नॉर्मली पत्थर ही ऐसी चीज़ होती है जिसको आप दबा नहीं सकते हो। अब आप इसकी जगह अगर आटे का माउंड लोगे तो उसको आप रिजिड बॉडी नहीं कह सकते हो, क्योंकि गीला होगा तो वो दब जाएगा। तो ये आपके पास में रिजिड बॉडी है। अब इसका कहीं ना कहीं सेंटर ऑफ मास होगा। अब वो सेंटर ऑफ मास कैसे, किस चीज़ पे डिपेंड करता है? तो सबसे पहली चीज़ सेंटर ऑफ मास जो डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है मास डिस्ट्रीब्यूशन पे।
कल मैंने आपको बताया था, आपके पास अगर कोई पेन है तो पेन अगर ढक्कन नहीं लगा है तो इसका सेंटर ऑफ मास जो है यहाँ कहीं पर होगा, इसके भारी हिस्से की तरफ यहाँ पर, तो ये है। बट जैसे ही आपने पेन का ढक्कन लगा दिया, आपने मास डिस्ट्रीब्यूशन बदल दिया और आपका सेंटर ऑफ मास यहाँ कहीं आ जाएगा भारी वाले की तरफ। बोलो यस कि नो? तो पहली चीज किस पे डिपेंड करता है बेटा? ये मास डिस्ट्रीब्यूशन पे। क्लियर? हाँ, तो एक चीज तो यह है कि भाई साहब ये किस पे डिपेंड करता है? The distribution of the mass in the body. Second किस पे डिपेंड करता है बेटा? The geometrical shape of the body. ये बॉडी के शेप पे भी डिपेंड करता है, ये बॉडी के शेप में भी डिपेंड करता है। फॉर एग्जाम्पल आपको बताता हूं मैं, आपके पास कोई प्लेन शीट है या आपका रजिस्टर है जो आपका रेक्टेंगुलर शीट की फॉर्म में है, आप उसको मान सकते हो। तो इसका जो सेंटर ऑफ मास होगा बेटा, ये कहाँ पर होगा? ये इस तरीके से होगा, इसके डायगोनल्स के कट पॉइंट पर, जहां पर आपका दोस्त उंगली रख करके अपने आप को कृष्ण कन्हैया बना लेता है और घुमाता है शीट को। ये सोनू, ये इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर बन जाएगा। अभी आपने देखा। अब दूसरा ले लो बेटा, रिंग है एक, ये रिंग है, खाली रिंग है, तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा बेटा? ये भी सेंटर पे होगा। ठीक है, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा? सेंटर पे होगा। मतलब ये कहने का मतलब है कि अलग-अलग ज्योमेट्री का सेंटर ऑफ मास अलग-अलग जगह होता है। ठीक है ना? क्यों होता है? क्योंकि उनकी ज्योमेट्रिकल शेप पर डिपेंड करता है। तो लिखा हुआ है centre of mass of a regular bodies, the for bodies having regular geometrical shape and uniform mass distribution, the centre of mass lies at their geometrical centre. अब एक चीज यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर कोई बॉडी जिसका मास डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म है, ठीक है ना, तो जिसका मास डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म है उसका सेंटर ऑफ मास उसके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे होगा। यदि आप सोचें कि आपके पास कोई इंसान है जिसकी हाइट 10 मीटर की, 10 मीटर का तो खैर कोई हो ही नहीं सकता है, हम्म, मान लीजिए कोई इंसान है जिसकी हाइट 8 फीट की है, तो आप ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि इसका सेंटर ऑफ मास जो होगा ज़मीन से 4 फीट की ऊंचाई पे होगा।
तो ये चीज़ तभी सही हो सकती है जब उसका ऊपर का बॉडी मास और नीचे का बॉडी मास बिल्कुल इक्वल हो। मतलब ये मान लीजिए अगर ये 80 किलो का इंसान है तो अगर ऊपर का मास 40 केजी है तो इसके कमर के नीचे का भी मास, मतलब बिल्कुल जस्ट आधी हाइट के नीचे का मास भी 40 केजी होना चाहिए। ठीक है ना? हाँ, तभी ये इंसान जो है इसका सेंटर ऑफ मास बिल्कुल बीच में होगा। ठीक है ना? अदरवाइज यदि ये इंसान मोटा है तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ चला जाएगा? ऊपर की ओर चला जाएगा। क्लियर है? ऊपर का इसका सेंटर ऑफ मास जो होगा वो ऊपर की ओर चला जाएगा। हम्म, ठीक है ना? तो इसीलिए देखा होगा आपने कि जो मोटे लोग होते हैं, अगर कुर्सी में बैठ करके मोटे लोग, जैसे ये बैठे हुए एक मोटे से अंकल हैं, ये मोटे से अंकल हैं, ये कुर्सी में बैठे हुए हैं। अब इनका बेचारे का सेंटर ऑफ मास बहुत ही ऊपर चला गया है क्योंकि कसरत की नहीं इन्होंने, खूब खाया पिया और इनका सेंटर ऑफ मास ही आ गया। अब इनको पहनना था, जूता पहनना था। अब ये बेचारे क्या हो गए, ये झुक गए, ठीक है ना, जूता पहनने के लिए। तो क्या हो जाएगा बेटा, ये पूरे पलट के नीचे गिर जाएँगे। कई बार ऐसे एक्सीडेंट हो जाते हैं कि ये पूरे पलट के कहाँ गिर जाएँगे, नीचे गिर जाएँगे। तो आपने देखा होगा कि इतने मोटे अंकल जो होते हैं वो नीचे नहीं झुकते हैं, वो जूते को ऊपर उठा करके या किसी से मंगा करके कहते हैं। इवन उनकी पेन भी गिर जाती है तो वो खुद नहीं उठाते हैं क्योंकि उनका सेंटर ऑफ मास बहुत आगे आ चुका होता है और अगर वो झुकने की कोशिश करेंगे तो सेंटर ऑफ मास डिसबैलेंस हो जाएगा, सीधे ग्रेविटी लगा देगा यहाँ पे, एमजी की वजह से वो नीचे आ जाएँगे। समझ में आया? तो कहने का मतलब ये है कि सेंटर ऑफ मास जो होता है वो ज्योमेट्रिक ज्योमेट्रिक सेंटर पे तभी होता है जब बॉडी एकदम कैसी हो, यूनिफॉर्म हो, है ना। जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको एक रिंग दे दिया, अब ये जो रिंग थी ये इवन रिंग है, बिल्कुल हर जगह से बराबर है, तो इसका ज्योमेट्रिक सेंटर इसके सारे डायमीटर को मिला दीजिए, ये इसका ज्योमेट्रिक सेंटर हो जाएगा। क्लियर है बेटा? यदि आपके पास एक यूनिफॉर्म शीट है, स्क्वायरिक शीट है, तो इसका ज्योमेट्रिक सेंटर इसके डायगोनल का कट पॉइंट होगा। बट यदि आपने उसके साथ कुछ गड़बड़ी कर रखी है तो उसका ज्योमेट्रिक सेंटर बदल जाएगा। ओके बेटा?
क्लियर? कभी आपने अपना बैडमिंटन का रैकेट जो होता है, यहाँ पे ये इस तरीके से होता है, और इस रैकेट को उठा करके आपने देखा हो, ये जो रैकेट होता है बेटा इस पार्ट में, इसको यदि आप कभी उठाएँगे तो ये बैलेंस बेटा यहाँ कहीं से होगा, है ना, क्योंकि नॉर्मली इस तरफ इसका वेट ज़्यादा होता है, क्योंकि तार वगैरह होती है, बीड वगैरह होती है, और यहाँ जो होता है ये बहुत लाइट वेट होता है। तो यदि आप इसको कभी बीच से उठाने की कोशिश करेंगे तो ये फटाक से यहाँ से गिर जाएगा, कभी बीच से नहीं उठेगा, ये इधर से थोड़ा सा उठ-, उठेगा, मतलब इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ कहीं पर लाई करता है। क्लियर हो गया? एनी प्रॉब्लम? तो देखिए ये आपके पास में centre of mass of the regular bodies हैं, ये कुछ रेगुलर बॉडीज हैं, इनके सेंटर ऑफ मास हैं। देखिए जैसे थिन रॉड है तो ये एक थिन रॉड है, अब ये तो बता ही सकते हो कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा, बिल्कुल इसके मिड पॉइंट पे होगा। क्लियर है? ठीक है ना। तो ये सबके दिए हुए हैं आपके पास में। ट्रायंगल का सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होता है बेटा? ये देखिए ट्रायंगल का सेंटर ऑफ मास, ये ट्रायंगल की मीडियन होती है, पहली मीडियन, दूसरी मीडियन, तीसरी मीडियन, तीनों मीडियन को मिला दीजिए बेटा इस पॉइंट पे जहाँ तीनों मीडियन मिलती है उसको हम लोग मैथ्स में सेंट्रॉइड भी बोलते हैं। यस और नो? क्लियर बेटा? हाँ, मैथ्स में इसको सेंट्रॉइड भी बोलते हैं। थ्री डी में इसका आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, X one plus X two plus X three by three and Y one plus Y two plus Y three by three. Clear बेटा? हाँ, अगर हम बात करते हैं राइट सर्कुलर कोन की, यानी कि एक कोन, अगर हम बात करें कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होता है, तो ये बेटा यदि इसकी टोटल हाइट है H, this is the total height of the cone, तो जो इसका सेंटर ऑफ मास होता है बेटा ये इसकी वन फोर्थ हाइट पर होता है बेस से, मतलब यहाँ से यहाँ की जो हाइट है this is H by four, मतलब ऊपर से ऊपर थ्री एच बाई फोर और नीचे एच बाई फोर, ऊपर तीन हिस्से थ्री एच बाई फोर और नीचे एच बाई फोर, तो यहाँ पर इसका सेंटर ऑफ मास होगा। क्लियर हो गया बेटा? ये एक सॉलिड कोन है। क्लियर बेटा? हाँ, तो ये सॉलिड कोन का जो सेंटर ऑफ मास होता है ये एच बाई फोर हाइट पर हुआ करता है। एनी प्रॉब्लम बेटा?
चलिए चलिए एक एक्स्ट्रा पॉइंट बेटा बच गया था, वो भी देख लीजिए। आपने देखा था कि अगर आपके पास में टू पार्टिकल सिस्टम है, इसका पहले का मास है m1 और दूसरे का मास है m2, इसकी पोजीशन वेक्टर है r1 और इसकी पोजीशन वेक्टर है r2। क्लियर बेटा? तो सेंटर ऑफ मास का वेक्टर होता था r centre of mass equals to m one r one plus m two r two upon m one plus m two. Clear बेटा? ये तो हमने देख लिया है। अब यदि मैं, ये सेंटर ऑफ मास है, अगर किसी लगाए गए फोर्स के इन्फ्लुएंस में या ना भी लगाया जाए, अगर ये यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है तो इसके velocity of centre of mass कैसे निकालेंगे बेटा? V centre of mass equal to d by d t of R C M. बोलो होगा कि नहीं होगा? सो हम क्या कर देंगे यहाँ पे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे डी बाई डी टी पूरे को, m one r one plus m two r two upon m one plus m two. अब बेटा m one plus m two तो कांस्टेंट है, बोलो यस और नो? यस। अब डी बाई डी टी किस पे ऑपरेट होगा? एम वन आर वन पे, तो एम वन बाहर आ जाएगा d by d t of r one vector, क्योंकि आर डिपेंड कर रहा है, और एम टू बाहर आ जाएगा d by d t of r two vector. Clear बेटा? सो क्या हो गया बेटा, one upon m one plus m two, ये क्या बन जाएगा, m one v one vector plus m two v two vector, जिसको ऑर्गेनाइज करके मैं लिख सकता हूँ बेटा m one v one plus m two v two whole divided by m one plus m two. This is V center of mass. Clear? Okay. Now if I talking about A center of mass, तो फिर से इसको डिफरेंशिएट कर दूंगा। A center of mass equal to d by dt of V center of mass. तो क्या बन जाएगा श्योर, डायरेक्ट लिख दूं, समझ में आएगा आपको। A center of mass equals to m one A one plus m two A two upon m one plus m two. ये मैंने टू पार्टिकल सिस्टम से बताया है, आप एन पार्टिकल सिस्टम भी कर सकते हो। एक्चुअली वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन एक्सेलरेशन हो जाएगा। क्लियर कि नॉट क्लियर? हाँ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हमारे फॉर्मूले एक आर का है, फिर हमारे पास किसका है बेटा, वेलोसिटी का है, और फिर हमारे पास किसका है यहाँ पे, एक्सेलरेशन का है। डन।
कोई दिक्कत बेटा? चलिए अब बेटा आपको मैंने इस फाइल के लिए बोला था, वो क्यों बोला था इसकी बात करते हैं। तो आपको बच्चों कल न्यूमेरिकल लगा करके लाना है, कल आप न्यूमेरिकल लगाइए। Example number two, example number three. हम्म, अब एग्जाम्पल नंबर थ्री देखो बेटा कितना सिंपल है। देखिए sure, two particle of masses 100 gram and 300 gram at, at a given time have position vector this and this. तो बेटा मास दिया गया 100 ग्राम को सबसे पहले किलोग्राम बदल लो एसआई यूनिट में, बोलिए यस कि no. So 100 gram equal to 0.1 kilogram and 300 gram equal to 0.3 kilogram. Clear? Now पहले मास का पोजीशन वेक्टर ये दिया गया, so this would be R one and this would be R two, ये है। तो क्या कह रहा है? अच्छा, इनकी वेलोसिटी दी गई है, वेलोसिटी से हमारा मतलब नहीं है। सबसे पहले हमें instantaneous position and velocity of centre of mass, तो हमें सबसे पहले सेंटर ऑफ मास का पोजीशन निकालना है। बेटा ये फॉर्मूला अप्लाई कर दोगे, बनेगा कि नहीं बनेगा? यस। देन इसके बाद में बेटा वेलोसिटी का centre of mass similarly M one V one plus M two V two करके, क्योंकि इसमें वी वन भी दिया है और वी टू भी दिया है। ये वेलोसिटी वी वन है और ये वी टू है। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो इस तरीके से हम इसका सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आपके पास कुछ क्वेश्चंस हैं सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट करने के दूसरे वाली बुक में, आप कोशिश करिएगा कि कुछ सेंटर ऑफ मास आप निकाल सकें। ठीक है, एनी प्रॉब्लम? चलिए तो ठीक है दोस्तों, आज की क्लास को हम फिजिक्स की क्लास यहीं पर एंड करते हैं। Thank you so much for being with us, have a nice day.